जय माता रानी दोस्तों, मैं नीता Neeta Vikram चैनल में आप सबका स्वागत करती हूँ। श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी आप पे कृपा करेंगे। यदि आप एकादशी के दिन में कुछ नियमों का पालन करें, जो लोग व्रत करते हैं तो वो तो सभी नियम मानते हैं, जो लोग व्रत नहीं भी करते उन्हें भी एकादशी के दिन पे कुछ बातों का ध्यान ज़रूर रखना चाहिए। देखिए, विष्णु भगवान की कृपा प्राप्त होने से जीवन में सुख बढ़ता है। हम जो भी चीज़ की इच्छा करते हैं वह हमें ज़रूर प्राप्त होने लगती है। विष्णु भगवान को पालन करता कहा गया है। इस पूरे जगत में पृथ्वी पे जो भी आप फल, साग, सब्जियां, जिस भी प्रकार की उन्नति, धन संपदा देखते हैं, यानी माँ लक्ष्मी के रूप में जिन भी चीज़ों को हम देखते हैं वह सब विष्णु भगवान की कृपा से ही हमें मिलती हैं। और अभी दोस्तों चातुर्मास चल रहा है, ऐसे में विष्णु भगवान का जितना पूजन अर्चन करा जाए वह तो बहुत अच्छा है। साथ में लक्ष्मी कृपा प्राप्ति के लिए जो विशेष कार्य हैं वह भी हमें ज़रूर करने चाहिए। कल यानी 16 अक्टूबर 2021 की तारीख को एकादशी की तिथि है। यह द्वादशी युक्त एकादशी है। स्वयं शिव पुराण में शिव जी कहते हैं द्वादशी युक्त एकादशी विष्णु भगवान को बहुत प्रिय है। इस दिन पे व्रत पूजा पाठ करने से विष्णु जी की कृपा ज़रूर मिलती है। अब दोस्तों एकादशी तिथि में सबसे पहले हम बात कर रहे हैं तुलसी की। तुलसी को भी माँ लक्ष्मी का ही एक रूप मान के पूजा जाता है। आप यहाँ पे देख रहे हैं तुलसी का एक पौधे का कुछ हिस्सा है, जिसमें तुलसी के आगे जो बीज होते हैं उसको मंजरी बोलते हैं और तुलसी के पत्ते हैं। ये आप एकादशी के एक दिन पहल, पहले ही तोड़ के रख लें। देखिए, जो आपके जीवन के दुख कष्ट हैं वो बिल्कुल मंजरी के समान है, यानी तुलसी के बीजों जैसे हैं। आपको यह तुलसी के बीज के साथ जो तुलसी के पत्ते होते हैं भगवान विष्णु को इस दिन पे भोग में अर्पित कर देने चाहिए। आप कुछ कहें ना कहें, विष्णु जी के चरणों में आपके सभी कष्ट चले जाते हैं और जिसके कष्टों को भगवान ले लेते हैं उसके जीवन में सुख सौभाग्य बढ़ने लगता है। ध्यान रहे, एकादशी की तिथि में तुलसी नहीं तोड़ते हैं तो एक दिन पहले ज़रूर तोड़ लें। यदि आपने एक दिन पहले तुलसी नहीं तोड़ी है तो आप अपने घर में पहले से जो चढ़ी हुई तुलसी है उसको धो के विष्णु भगवान को चढ़ा सकते हैं, या फिर आप जो तुलसी का पौधा है उसके नीचे गिरी हुई तुलसी उठा के उसको धो के विष्णु भगवान को भोग में चढ़ा सकते हैं। दोनों ही चीज़ें संभव ना हो तो क्षमा प्रार्थना करने के बाद ही तुलसी के पत्तों को तोड़ें। हमेशा तुलसी तोड़ने से पहले नहा लें। तुलसी को तोड़ने के मैंने कई नियम पहले आपको वीडियो में बताए हैं, वो आप वीडियो ज़रूर देख लीजिए। अब दोस्तों दूसरा नियम आता है खाने पीने का। एकादशी व्रत बहुत ही नियम संयम का व्रत होता है। इस दिन केवल फलाहार करके व्रत रखना श्रेष्ठ होता है।
परंतु जो लोग व्रत नहीं रख रहे, किसी भी कारण से यदि आप व्रत नहीं रख रहे हैं तो भी आप एकादशी के दिन पे चावल बिल्कुल मत खाइए। चावल को खाना नरक में वास करने जैसा है। ऐसा कहते हैं जितने दाने एकादशी के दिन पे चावल के खाए जाते हैं उतने ही वरस हम नरक में वास करते हैं। तो पापांकुश एकादशी हमें अनजाने में करे हुए पापों से मुक्ति दिलाती है। अब अभी से ही ये नियम बनाएं कि जब भी एकादशी तिथि होगी हम चावल का त्याग कर देंगे। और वैसे एकादशी की तिथि में सेम भी नहीं खाना चाहिए। सेम की सब्जी खाने से पुत्र का वंश का नाश हो जाता है। ये दोनों ही चीज़ें आप एकादशी में मत खाएं, क्योंकि पुराने समय में ऐसी कई कथाएं मिलती हैं कि राजाओं ने इस नियम का पालन करा और उनका राज्य और उनकी शक्तियां बढ़ती गईं कि उन्होंने चावल का त्याग करा। तो चावल ना खाएं भूल के भी। अब अगला नियम आता है माता, जो गौ माता है हमारी, जिन्हें हम देवी लक्ष्मी मानते हैं और हर प्रकार के देवी देवता गौ माता पे वास करते हैं। तैंतीस कोटि देवी देवता जो गौ माता पे वास करते हैं, उन्हें आप एकादशी की तिथि में अपने हाथ से रोटी खिला दें। रोटी में हो सके तो थोड़ा गुड़ रख दें, या आप जैसे कल एकादशी है, आपने यदि खीर बनाई है तो आप उसमें थोड़ी खीर भी रख सकते हैं। गौ माता को आप ऐसा समझ के कि मैं सभी देवी देवताओं के निमित्त ये प्रसाद गौ माता को खिला रही हूँ, आप खिलाइए। देखिए, कोई भी जो हम कार्य करते हैं उसका हमें फल एक ही दिन में नहीं मिलता है, पर जिस घर में हमेशा गौ माता आके भोजन ग्रहण करती रहती है उस घर के बड़े-बड़े वास्तु दोष दूर हो जाते हैं। गौ माता को साक्षात लक्ष्मी जी का प्रतीक बताया गया है और एकादशी जैसी शुभ तिथि में लक्ष्मी जी आपके घर पे आ रही हैं या आप लक्ष्मी जी को भोजन दे रहे हैं तो आपके ऊपर विष्णु भगवान की कृपा अद्भुत रूप से होती है। देखिएगा, दुख एक ही तरह का नहीं होता है, केवल धन का नहीं होता है। जो मनुष्य रोगी हो जाते हैं, जिनके बच्चे अच्छे नहीं निकलते, जिनके जीवन में उनको उनकी बुद्धि उनका साथ नहीं देती, वो लोग भी बहुत दुखी रहते हैं। तो आप ये कार्य करिए कि आप गौ माता को भोजन दें। अब अगली चीज़ दोस्तों मैं आपको जो बता रही हूँ, जैसे दान करना, तो हम दान बहुत सारी तरह का करते हैं। इसमें एक होता है जूते चप्पल का भी दान करा जाता है। जो एकादशी व्रत होता है उसमें पहले से जो ब्राह्मण लोग थे वो केवल पूजा पाठ का कार्य करते थे और उनके पास कई चीज़ों की कमी हो जाती थी, तो एकादशी व्रत में दान पुण्य करा जाता है। जैसे अनाज का दान करना, फल साग सब्जियों का दान करना, भूमि का दान करना, जूते चप्पल छाते, जिससे कि जो काम करने वाले लोग हैं उनको मदद मिले। देखिए, जब आप किसी का दुख दूर करने के लिए, किसी के शरीर को कष्ट से बचाने के लिए आप कार्य करते हैं तो आपके शरीर का जो कष्ट है ना, वो कभी आपको नहीं मिलता। जैसे किसी के पास यदि चप्पल नहीं है, आप उसे जब चप्पल दे देंगे तो आपका जो शनि ग्रह है वो अच्छा हो जाएगा। और आपको नौकरी नहीं मिल रही है, आपको जीवन में सुख नहीं मिल रहा है, आपके जीवन में दुख बहुत ज़्यादा है, बीमारी ज़्यादा है, तो आपको ये सभी चीज़ों से मुक्ति मिल जाएगी। अब दोस्तों सबसे आखिरी जो सबसे अच्छा उपाय है वो बता रही हूँ, क्योंकि इस बार एकादशी शनिवार के दिन पे आ रही है और शनिवार का दिन है देवी लक्ष्मी का दिन। तो जो लोग व्रत कर रहे हैं वह भी इस उपाय को कर सकते हैं, जो नहीं भी कर रहे वह भी इस उपाय को करें। अपने घर में शाम के समय दिया लगाएं, पूजन अर्चन करें। आप अपने घर में विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ पढ़ सकते हैं या जो भी आप पढ़ते हैं वह सब पढ़ें, पर आप जो दिया लगाएंगे उसमें थोड़ा ज़्यादा घी या तेल डालें, जिससे कि वो दिया थोड़ा लंबे समय तक जले। सबसे पहले शाम में, यानी आजकल तो दिन जल्दी डूबने लगा है, जैसे ही सूर्यास्त का समय हो जाए छः बजे के आसपास घर में दीपक प्रज्वलित करें और भगवान का पूजन अर्चन आरती करें। इसके बाद आप क्या करें, अपने घर से दिया बना लें। दिया आप आटे का बना सकते हैं, आटे का दिया बना लें और उसमें चाहे तो तिली का तेल डालें या फिर आप शुद्ध घी भी डाल सकते हैं और बाती लगा के और थोड़ा सा चीनी गुड़ आप ले लें और जल ले लें। ये सभी चीज़ लेके आप पीपल के पेड़ के पास में जाएं। शाम में जो शाम का विशेष समय होता है, जिस समय सूर्य अस्त होता है, उस समय देवी लक्ष्मी पीपल के पेड़ पे आती हैं, तो आप उस समय जाएं और उन्हें उनका आवाहन करें। वहाँ पे यह दीपक प्रज्वलित करके रखें और आप गुड़ और जो जल है उसको आप पीपल के पेड़ के जड़ में चढ़ाएं और बोलें, हे देवी लक्ष्मी आप मेरे घर चलें, मेरे घर में सदैव सदैव वास करें। आप वहाँ पे खड़े रहें शुद्ध भाव से एकदम, यानी कुछ भी आपको नहीं सोचना है, सिर्फ यही सोचना है कि मेरे साथ देवी लक्ष्मी मेरे घर आ रही हैं। देखिए, जिसके घर देवी लक्ष्मी आने वाली होती है वो सुबह से ही अपने घर को साफ सूफ कर लेता है। तो आप देवी लक्ष्मी को जब लेने जाएं उसके पहले ही अपने घर को सुंदर कर दें, साफ कर दें, घर में चारों तरफ सुगंध, अच्छा वातावरण करके आएँ और इस तरह पीपल वृक्ष के नीचे फिर आप फेरी लगाएं। आप सात फेरी लगा सकते हैं, एकदम जैसे घड़ी चलती है उसी दिशा में। कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, बोलते हैं हम उल्टी दिशा में फेरी लगा लिए तो कुछ गलत तो नहीं होगा। नहीं होगा, पर ध्यान रखिए, क्योंकि हम जब पूजा पाठ करते हैं तो हमारा मन शांत होना चाहिए। बिना शांत मन के आप केवल करने के लिए कोई भी कार्य करेंगे तो उसका फल कैसे मिलेगा। आपको बहुत ध्यान करना है कि हाँ, माँ लक्ष्मी हम पे प्रसन्न हो रही हैं, विष्णु भगवान, माँ लक्ष्मी की कृपा हमें एकादशी पे चाहिए, तो हम पीपल के वृक्ष का पूजन कर रहे हैं।
और अब हम घर जाएंगे। फिर आप जब वह जल चढ़ा दिए, दीपक भी आपने आटे का बनाया था वो भी वहीं छोड़ना है और जो गुड़ का प्रसाद लगाए थे वह भी आप वहीं छोड़ देंगे। तो अब आप अपने घर जा रहे हैं। केवल माता का ध्यान करते हुए आप अपने घर चले जाएं। जब जाएं तो ना किसी से बात करें, ना आप किसी से मिलें, ना कहीं रुकें, सीधे अपने घर आएं और अपने पूजा के मंदिर के पास जाके खड़े हों। बोलें, हे माँ लक्ष्मी मेरे घर में वास करो, और उन्हें वहाँ पे कुछ मिठाई का भोग रख दें और बोलें, हे माँ देवी लक्ष्मी मेरे घर में वास करो, हे श्री हरि विष्णु भगवान लक्ष्मी देवी मुझ पे सदैव प्रसन्न रहें। इस प्रकार से इस उपाय को करिए। देखिएगा, आप वहाँ पे बैठिए, थोड़ी देर भजन कीर्तन करिए या ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस महामंत्र का जाप करिए। जीवन में यदि आपको धन की कभी कमी महसूस नहीं होगी। जिन लोगों के जीवन में कोई भी दुख दिक्कत चल रहा है वो इस उपाय को यदि करते हैं तो उनके जीवन में बहुत सुख आता है। और देवी आपके घर में जब आ जाती हैं तो नियमित आप अपने घर का साफ सफाई ज़रूर करें। देवी लक्ष्मी तभी घर में रहती हैं जब आप अपने घर में साफ सफाई का ध्यान रखते हैं। और दूसरी चीज़ है, आपको झगड़ा नहीं करना चाहिए, क्योंकि देवी देवता जब आप अपने घर में निरंतर झगड़ा करते हैं तो उससे वह रुष्ट हो जाते हैं। तो घर में झगड़ा ना करें, घर में आप बहुत ही प्यार के साथ रहें, एक दूसरे का आप मदद करिए, इस प्रकार से रहिए। देखिएगा आपको माता की अद्भुत कृपा मिलेगी। और इस दिन पे एक और विशेष बात, क्योंकि आज एकादशी है तो आप ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करें और विष्णु जी के नाम का जाप करते हुए सो जाइएगा। देखिएगा आपके काम बनेंगे। वीडियो यदि अच्छा लगा होगा तो लाइक करिएगा और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगला वीडियो लेके जल्दी ही मिलती हूँ। जय माता रानी।